कितना अजीब है ना कि आपको भारत में बैठे बैठे Queen क्लियोपेट्रा से लेकर Queen एलिजाबेथ तक सब कुछ पता है, लेकिन भारतीय रानियों के बारे में आपको इतना सा भी नहीं पता, क्योंकि लिखा ही नहीं जाता। इसीलिए इस वीडियो में बात करूंगा एटीन्थ सेंचुरी की एक ऐसी भारतीय रानी के बारे में जिन्होंने सेंट्रल india में बैठकर पूरे भारतवर्ष में जो चेंजेस करे उसका फ़ायदा हम आज तक उठा रहे हैं। ये एक एस्ट्यूट बिजनेस वुमेन होने के साथ साथ एक परफेक्ट एडमिनिस्ट्रेटर थी। इनके राज्य में कभी पैसे की कमी नहीं पड़ी और उसको इन्होंने अपने लिए कभी यूज़ नहीं करा, फिलेंथ्रोपी के काम में लगा दिया। जो विदेशी आक्रांताओं ने हमारे मंदिर तोड़े, घाट तोड़े, टूरिस्ट हाउसेस तोड़े, उन्हें इन्होंने रेनोवेट करवाया पूरे भारतवर्ष में। मैं बात कर रहा हूं रानी Ahilyabai Holkar जी के बारे में। इनका जिक्र आपने अभी रिसेंटली Kashi vishwanath कॉरिडोर के समय पर सुना होगा। इनकी लाइफ की कहानी बड़ी रोमांचक है, इस पे तो कोई मूवी बन सकती है और उसी के कुछ हिस्से इस वीडियो में सुनाऊंगा, तो प्लीज़ एंड तक देखना और आगे शेयर ज़रूर करना। इनके बचपन से शुरू करें तो आपको कुछ ट्रेजेडीज दिखाई देंगी जिन्होंने इनके आगे के जीवन को शेप अप कर दिया। सबसे पहले 1725, कितनी पुरानी बात है, तब इनका जन्म हुआ था। कहते हैं महाराष्ट्र में अहमदनगर के पास एक चोंडी विलेज है, वहाँ पर एक विलेज लीडर हुआ करते थे मांकोजी शिंदे, जिनके घर में पैदा हुई। जब ये छः आठ बरस की थी तो इन्हें एक मंदिर में खांडेराव holkar जी ने देखा। खांडेराव holkar जी पेशवा बाजीराव के यहाँ पर एक सूबेदार हुआ करते थे और उनके एकमात्र सन थे मल्हार राव holkar जी। उनके साथ इनका विवाह हो गया। जो मल्हार राव जी थे ये एक किले पर चढ़ाई करने गए, कुंभेर का किला था जहां पर इनकी मृत्यु हो गई। उस समय ahilyabai जी उनतीस साल की थी। अब आपको ये देखना चाहिए कि सबसे पहले तो एक चाइल्डहुड मैरिज यहाँ पर आपको दिखती है जो कि उस समय काफ़ी कॉमन थी। उसके बाद उनतीस साल की एज में पति की मृत्यु, ये एक ट्रेजेडी है। एक दूसरी ट्रेजेडी जो हो सकती थी मगर थैंकफुली नहीं हुई, वो ये थी कि ये सती होने जा रही थी, क्योंकि उस समय सती प्रथा भी कॉमन थी। इन्होंने कहा कि भाई पति पत्नी का जोड़ जीवन भर के लिए होता है, उनकी मृत्यु हो गई है तो मैं भी अब उन्हीं के साथ जाना चाहती हूँ। इस समय खांडेराव holkar जी ने एक बड़ा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर प्ले करा। इन्होंने कहा कि देखिए मेरे अकेले बेटे की तो मृत्यु हो चुकी है, आप भी अगर ऐसे सती हो जाएंगी तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, आप प्लीज़ ये डिसीजन ना लें। और उसके बाद जब ये इस बात को, रिक्वेस्ट को मान लेती हैं, तब खांडेराव जी ने इन्हें एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर और इन्हें एक मिलिट्री लीडर के तौर पर खूब ट्रेन करा। वो इनको पत्र लिखते थे और ये सब डॉक्यूमेंटेड है कि कैसे कैसे मिलिट्री को लीड करना है, कहाँ पर तोप के गोले बनाने हैं, कितने बड़े साइज़ के वो गोले होने चाहिए। और उस पत्र के जरिए ये इन्हें गाइड करते थे और अपने मिलिट्री को और अपने बाकी राज्यों में ये दिखाते थे कि देखिए मैं इन पर इतना ट्रस्ट करता हूँ, आपको भी इनसे ही ऑर्डर लेने चाहिए। अब आती हैं दो बड़ी बड़ी ट्रेजिडीज। 1766 में खांडेराव जी का देहांत और अगले ही साल इनके पुत्र मालेराव जी का देहांत। एक तरफ ये ट्रेजेडीज, दूसरी तरफ एक प्लॉटिंग चल रही है कि भाई कैसे Queen से उनके राज्य को हथियाया जाए। मगर Queen ने सूझबूझ का काम लिया। इन्होंने अपनी आर्मी को अपने सपोर्ट में करा, आसपास के किंगडम से सपोर्ट हासिल करा और अपने आप को एज ए रानी पूरी किंगडम पे स्टैब्लिश करा 1767 में। और 1795 इनकी डेथ के समय तक ये यहाँ पर रानी रही। और आप इमेजिन करिए उस समय इनका रेवेन्यू जो है 150% से ग्रो कर रहा था। तो आप सोचेंगे कि अपने लिए इन्होंने बड़े-बड़े तख्त बनवाए होंगे, बड़ा महल बनवाया होगा, बिल्कुल किसी से मिलते शायद ना हो, है ना? बट ऐसा नहीं था। Queen बहुत ज़्यादा एक्सेसिबल थी, सफ़ेद कपड़ों में रहती थी, ज़मीन में सोती थी, इनका तख्त भी कोई बहुत आलीशान नहीं था, महल भी कोई आलीशान नहीं था। आज भी ये सारी चीज़ें हैं, आप जाकर देख सकते हैं। और कहते हैं सुबह सुबह नदी में नहाने जाती थी और कोई भी राज्य का इंसान इनसे मिल सकता था। और ये बातें मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, एक फ्रेंच ट्रैवलर उस समय आया था, उसने अपनी किताबों में ये सारी बातें जो देखी हैं वो लिखी हैं। अच्छा, इनका रेवेन्यू इतना क्यों ग्रो होता था, उसके पीछे बिजनेस एक्यूमेन देखिए। मालवा रीजन उस समय डीपॉपुलेट होने लगा था और इन्होंने अपनी राजधानी एक छोटे से टाउन माहेश्वर में शिफ्ट कर ली थी। तो यहाँ पर इन्होंने सबसे पहले तो ट्रेडर्स और बैंकर्स को बुलाया, 10 साल का उनको दे दिया टैक्स हॉलीडे। तो खूब सारा पैसा आया जो कर्ज पर मिलने लगा, तो किसानी बढ़ने लगी और किसानी में भी रुई का खूब खेती हुआ करती थी। तो इन्होंने एक सिल्क डेवलप करने के लिए वीवर्स को इन्वाइट करा और एक माहेश्वरी सिल्क डेवलप करा जो आज भी बड़ा पॉपुलर है, खूब साड़ियाँ मिलती हैं इसकी। और ये सिल्क जब पेशवा लोगों को पता चला तो वो अपनी धोती भी यहीं से ऑर्डर करने लगे, तो इकॉनमी तो बूम होनी थी। उस समय जब देश के अलग-अलग हिस्सों में कई जगह फेमिन्स चल रही थी, तब इनका राज्य खूब प्रॉस्पर कर रहा था। अब इस प्रॉस्पेरिटी और पैसे को इन्होंने अपने ऊपर तो खर्च नहीं करा, तो ये पैसा आखिर गया कहाँ? उसके पीछे आता है कल्चरल रेनेसां, एक ऐसा रिफॉर्म जो मैं कह रहा था ना कि इन्होंने पूरे भारतवर्ष में करा। सोमनाथ हो, बद्रीनाथ हो, रामेश्वरम हो या Kashi vishwanath हो, ये सारे मंदिर जो पहले आक्रांताओं ने आकर अटैक करके तोड़े थे, उनका जीर्णोद्धार इन्होंने करवाया। हमारे Kashi vishwanath को भी जब औरंगजेब ने तोड़ा था, उसके 111 साल बाद जो दोबारा बनवाया वो इन्हीं रानी जी ने बनवाया, और बाद में उसके ऊपर जो सोना लगवाया वो महाराजा रंजीत सिंह जी ने लगवाया। और ऐसे कहते हैं तकरीबन 150 टेम्पल तो आप काउंट कर सकते हैं जो इन्होंने दोबारा से बनवाए, और कई सारे घाट बनवाए, कई सारे टूरिस्ट हाउसेस बनवाए। कहते हैं 90% जो रेवेन्यू इनका ये कलेक्ट करती थी टैक्स के जरिए या जो भी बिजनेस होता था वो इन्हीं कामों में खर्च करती थी। 10% से ये जो अपना काम है या जो बाकी चीज़ें हैं उस पर खर्च करती थी। इसीलिए आपको इनके महल में हीरे जवाहरात नहीं जड़े हुए मिलेंगे, मगर इतने बड़े-बड़े तीर्थ स्थलों का जीर्णोद्धार का क्रेडिट इनको ही जाता है। कितना इंटरेस्टिंग है कि एक छोटे से परिवार में एक बेटी पैदा होती है, एक अर्ली एज में इनकी शादी हो जाती है, एक अर्ली एज में इनके पति की भी मृत्यु हो जाती है, इनके फादर इन लॉ इन्हें सती होने से बचाते हैं, और जब ये रानी बनती हैं तो अपने बिजनेस एक्यूमेन से अपने पूरे की पूरे रेवेन्यू को तेजी से ग्रो करती हैं, साम्राज्य में प्रॉस्पेरिटी फैलाती हैं, मगर अपने लिए कुछ नहीं करती। ज़मीन पर सोती हैं, नदी में नहाती हैं, लोगों से मिलती हैं और पूरे भारतवर्ष में उस समय मंदिरों का जीर्णोद्धार कराती हैं, जिसका आज भी हमें फ़ायदा मिलता है। मगर अनफॉर्चुनेटली शायद ही कुछ रीजनल बुक्स में इनका जिक्र मिल जाए, मगर पूरे भारत में कई सारे अभी भी लोग हैं जिन्हें इनके बारे में कुछ भी नहीं पता। मुझे लगता है कि इनकी कहानी दूर दूर तक शेयर की जानी चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे आगे शेयर ज़रूर करें, लाइक करें इस वीडियो को, अपने थॉट्स नीचे कमेंट में लिखें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को for more such videos ahead. और मैं आपसे मिलूंगा ऐसे किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।